विश्वा का नेता और विश्वा का लीदर हमारा देश को उन्चा और मजबूट करने वाला और हम सब को सही राष्टा दिखाने वाला समानिया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को सबसे पहले में हाड़िक स्वागत करता हूँ शर आज हमारा स्थेद में बासपा का लेट कामन है यह सब आपकी अर्शिवाट और आपकी बज़े से हो रहा है यह सब आपका बदोल अधे शर आप जरूर याद करते होंगे शर कि जो आपने आपकी इस पिस में कहा था कि जो कंग्रेस को आपने पिछले 15 सालों में नहीं कर शका वो काम हम 15 महिने में करके दिखाएंगे आप हमें आपके शयोग से करके दिखा दिया और करते रहेंगे हमारा प्रेय मनिपुरी पशियों के लिए और देश के लिए हम आपके सार्ट रहेंगे हमेशा हमारा रायजे को करफशन फ्री दिवलफ और पिस्पूर्ट स्थेट बनाएंगे आपका सपनों को भी हम पुरा करते रहेंगे मन्स में उफस्तित आदार्णिया हमारा रायजे का गवर्वनर सिर्मती डाक्तर नजमा हेप्तुलाज जी हमारा रायजे को विकास लाने के लिए जितना जो आपने मेहनेत की वो हमेशा याद रहेंगे आपको भी हाडिक सौगत करता हूँ मन्स में उफस्तित हमको साथ लेके चलने वाला और बहुत मेहनती हमारा रायजे का मुख्र मंत्री शिरी एन विर्यन सिंग जी को भी हाडिक सौगत करता हूँ और अदर्णिया डाक्तर जी तेंदर सिंग जी मिनिस्ट बहुत बढ़ी टूनर अदर्णिया शिरी हर्जबतन शिंग अथर्णिया याद्णिया जी और राज़ेश्याब एंपी शिरी के बबानेदा सिंग जी, हमारा इस्तेत का प्रभारी अधानिया शेनियार एंपी शिरी प्रलाद सिंग पतेल जी और मंजबे उपस्तिर ओनेरबल एंपी मेरी कॉम जी और हमारा राज़ेश का लेजिसलेटीफ एसेंबली का स्पीकर जी और मंजबे उपस्तिर मंत्री गंज और सामने में उपस्तिर ओनेरबल एमलेज और पार्टी का लीडर्स और पार्टी का सभी करकता साथी लोग और केंद्र और राज़ेश का ओफिशेल्स और हर जगा से आये हुए हमारा प्रिये बायों और बहेनों सभी और आज का काईक्रम को हर देश की हर कोने कोने में पहुंचने वाले हमारा इलोट्रेनिक एन ब्रिन मेदिया का दोसों को भी में शौगत करता हूँ और बहुत बहुत धनबाद जय हिन मतंगा इकाइकम नचरबा मने पुर्गी मुख्यमांत्री स्री नंतों पंबेरें सिंहा तें तक पावाही करतां भी गनी मैं पुनमक्त एकोई हम प्रणान मंत्री जी से इजाज़त ले शुकाहूं कि हम अपने बसे में बाद करूं मैं नचिता किना सही अमकी ममांगा शेम्खी बाद कुम्बा बीजेपी न लुशिंग बाद सरकार सिगी सही भारकपा मैं सिदाइधा भारत की यामन मत्रिक मगूल ले रवात कुम्बा ओनर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जीना इकोई की इरक्ता लाक्तना सुकुम्बा सही की सेलेबरेशन्स यावी बगी दमक्ता इहान हान्वाता आद कुम्बा लाइपोक कुम्बा लेजेंडरी शचिता आ परक्ति सेलेबरेशन्स यावी बगी है कोई सर्कार की माई केई दगी अमधी मनीपूर मियाम की माई केई दगी तराम नोपकलो इनना महा कुछ थागट पगी वहयं तंग लॉमिनसी ऐना मोदीजी है पकाना मैं आमना हुग लगा जिन्दा वा अटेन हम उतो पिल। हुआ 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 हु माई कलिक श्री राथोर जी एकोई की बीजेपी सर्कार से लिंगनाब होना बदा अधुक मायाम अकन भा थोगदा अंगलोग बा मनिपूर की इंशर्स पहर पतल जी अधुका एकोई स्थेट्षी की प्रसीदेंट अधुका राइजर स्रवागी MP शुवरबा MP C in erkoli कोम अधुका ओनर्थी स्थेगर पार्टी स्थेगी अधुको फोगदान लोगवी जी जी भा अधुको अलोई नजी Series लिभा अधुका अधुका की सरकार गिएकिक를वेिएक डिकम्ने डिक्टिक्र सींग क्यंटивать ककी का रिक्टिदनेट मिनिंस्टर सींग मांग द्ल पर्टी की करिकटा पुनमाग जोनेल गी अजयी जमान जी लीजर अधुमब नौरिस्ता बीजेपी अमधी बीजेपी जूंग सिंद वसर्कार प्रोन अभानव दाय तलो लिबा अधुका मानी पूर्गी मफं कयादगी लेंगी लेंगी रगली वा इसले लें मयाम पुनमाग इमाईवेर पुनमाग अचाय कुपना जरी अमधी कोग मान जरी प्राइमिनिस्टर मोडी जी अधुका के सर्कार से स्यम दागी लांग जिंग सोग वदा लाग भा पांक्टो की बादू मेतिंग अमदा महाना मियाम दा पिरम की बठाजबा BJP न सरकार पाहन से BJP दा सक्टी पियो BJP दा सक्टी पिवा नुमित्टू दगी लाई बाक्षिदा सांती लहें गनी सिंग अमधी टंगी मरक्त लहरे बखेन अबा लाई हलोई बंद ब्लोके लहे लोई है बपको सकतो गशी दी इसोर नहीरम बदो ना प्राइम मेंसर मोजी की थब गदो गशी कोई नपांको पंगम ले सर वी एश्योर यू आपको वसं आपको जो बात जो पाप्लिक को कमित किया है ओ हम लोग निसे नहीं जमें नहीं गिरने नहीं देंगे जिंड़की जाए जान जाए लकिन वसं नहीं आदूना आपको इन अशी मनीपूर्ट लाउस्वानियर सिद अहोंग इबा अहोंग बा सिंग जाट पदा तम जाट पदा मधूगी फ्री मोडीजी नहीं जब बोला था जो पंद्र साल में नहीं कर सकता है वो हम पंद्र महिना में करेंगा वो जिरी रश्ता साट महिना में बना के प्रभलिक को दिया है जोड़ुद्टे कोश्पल लिए अस्ट पारट जैना मतले टरब अग्सक्राइब कोई नहीं है हम लोग आना नहीं है बाघ नहीं है मने बज़क पैरेंट नहीं है अम लोग को वहां पे नोडिस लोग को एले नेशन फिलिंग करा रहा था वह हम लोग को निशे समझ रहा था लेकिन आज जब मौदी जी और प्राइम निसर बनके आये कितना सेंज हुआ नोडिस में सबस्तवी सिस्टर था शिकिम को सोरके पहले सब्सक्राइम सिस्टर की मनुंदा जौकी समय हुआ घृघ आफ जककोंकुश अ एकोई की कांपूश इनपा प्राइम मिनिस्टर मोडी जी गेंदूंबा अदूखोब भारत की नैसनेल बीजेपी की पार्टी आदूंबा अमिच्वागी एक साथ सबके साथ सबके भिकास सबको लेके जाना सबको काम देना सबको मजा लेना बारत की नेशनल लेडल पीड़ इवाथ इवाद कानप वाफंगें अधुना अधुना यह मतंसांगे लोगजरोगे सुकुम्भा लीडर इसोर कुम्लब लिजेंट अधुना है नाजि नोग चीन पाकतना इकोईजनों थादना अधुना नाधुना प्राम एशिलाग्पव रिसिप्संग अमरोग तो इसोर नाधुना थार प्वासारी नाधु आदुना, my friends, आप लोग ने हम लोग को बहुत दिया है, आप लोग ने प्राइमिनिस्टर मोजी जी को अमिच्छा जी को वादा किया है की सेंस साहिए, we want a sense, what sense you have seen within a year. मनिपूर्ण हुजी, ब्लोकेट की, बन गी, कमुनिटी एनी की मरकता हूंगे, उंखत नपा मांख रहे, मस्य कुंबा मनिपूर्ण मखाता आना लगी नपकिता मकता, भासपा आगी अदुकंबा, आइडोलोजी लईबा, प्राइम इंस्टर मोजी जी की अदुकंबा, बिज कि अदुकंबा, प्राइम इंस्टर मोजी, जाए हैं। Thank you so much, Honourable Chief Minister Manipur. It is our distinct honour to request Honourable Prime Minister Shri Narendra Modi ji to unveil the plaques to mark laying of foundation stones of seven projects and inauguration of four projects. It is our The स्टेयल कि न सक्षाइब तर बादी समय को वाँ जी न है कि अर यह जाओ जगी तो जांगि नहांक तर्फटल नहां का बादी सक्षाइब Tele 001 चाहिए लाइब आफ्रजाज के जो चाहिए कि मेलम स्क्राव बगन सिर्दोंग प्रहण को सब्सक्राइब अभर्याज को च्छिक प्रष्ट नियू प्रैम कि उनी वन्यूर्ट वन्यूर्ट चुकिल्ट वन्यूर्ट । यह नही नहीं पर दो एक जाएंगे आने वाली पीडिय के उटकृश्ट कोचे जाने वाली पीडिय के आट कृश्ट कोचे, sports administrators, sports educationists or professionals. जिसके जीवन में खेल कुझ है, इसके डवलोप्मेंट का लेवल बहुत अलग होता है. और National Sports University इस विजन को बहु भी साथ करेगी. Transduction of 1000 अंगनवारी centers across different districts in Manipur. चेरावजें अंगनवेबन is a popular hill here in Far City. The top of the hill is venerated by myself who offer prayers on the king of Manipurri or Manipurri Hindu's new year, i.e. चेरावबा, every year. Schedule Tribe Girls Hostel The Schedule Tribe Girls Hostel was a very innovative project taken up in 2010-11 at an estimated cost of a piece of 8.53 pro with support from the Ministry of Tribal Affairs, Government of India by Department of Tribal Appeal and Affairs, Government of Manipur. The Government of Manipur has developed Rani Gaidinlu Park at Manchukuri in honor of Rani Gaidinlu, a great freedom fighter of the nation from Manipur. Nuang Kofa Multi-Sports Complex Nuang Kofa Multi-Sports Complex was developed by the Government of Manipur with funding under SPA at an estimated cost of the piece 14.114 in the year 2008 and 2009. The project will help in realizing the potential of cricket and money. The All Women's Market, known as Inma Market at Infal, has played an important role in acting as a model market in transforming and enhancing the role of women in the socio-economic and socio-political spheres of money. Such women's markets, not only capture for big needs, but also provide immense economic opportunities to grow women. In Pandara Salaam, the work that you have done, I will give you the responsibility of the government of the government of Pandara Salaam. In Pandara Salaam, our大家 can be Therefore, our government of Ant DasYouTD Na zahúatu Raip, brazil, Wohnung난 Kofa Multi-Seiras, lujoba, झाल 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 May we request May we request Honourable Prime Minister to present a memento to Mrs. M.C. Marycombe, Honourable Member of Parliament in recognition of her outstanding contribution towards the promotion of boxing in our country, India. Ladies and gentlemen, please give a big hand, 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 please give a big hand to welcome the honourable to welcome the honourable Prime Minister. अश्श्अजरी, आढ़्शाइ, please give a big hand, please give a big hand, please give a big hand, please give a huge hand, please give a big hand, God. मनिपूर की प्रजा पूम नामा को थागच्चारी सबसे पहले मनिपूर की जनता को बहुत बहुत बढ़ाई मन्च पर विराजमान मनिपूर की राजपाल डाक्टर नजमा हेपकुलाजी यहां के लोग प्रिय और करमट यशश्वी मुख्यमंत्री सिमान एन बिरेंची केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी और दोनार मंत्राले को देखने वाले डाक्टर जितेंद्र सी केंद्रे में मंत्री परसेद के मेरे साथी और मनिपूर से पुरे देश को जिस विशे में आशा है वो हमारे खेल मंत्री कर्णल राजवर्दन सी राठोर राज विदान सभाग अद्यक्षन सिमान वाई खेमचन जी संसद में मेरे साथी सिमान के भावान सी प्रणलाज पतेल जी, राज के उपमुख्य मंत्री, श्रीमान यूमनाम जॉय कुमार ची, राज सरकार में मंत्री, श्रीमान विश्वजीत ची, श्रीमान एल जेन्द कुमार ची, श्रीमान करम श्याम, श्रीमान लेटपाव होकिप, श्रीमान एन कैसिल, श्रीमान श्याम स्रिमान लोशी दिखो, स्रिमान भी हंक खनलियान, स्रिमती नेमचा किपगेन, स्रिमान रादे शामची और साउसद में हमारी साथी देश का गवरों बढ़ाने वाली इसी धर्ती की बेटी स्रिमिती, एम सी मेरिकॉम और विशाल संग्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बेहनो मुख्यमंत्री स्री एन बिरेंसी जी के नित्रुतु में राज्य सरकार ने कल एक वर्ष पुर्ण किया आज दूसरा वर्ष का प्रारंब हुआ है सरकार कैसे चलाई जाती है, शाथन कैसे चलाय जाता है विकास की योजना उपर कैसे काम होता है स्टेबिलिटी का मटलब क्या होता है केंद्र और राज्ष सरकारे मिलकर के अगर कारे करती है तो इसका कितना बड़ा प्रभाव पैदा होता है इन सभी प्रश्णों का उत्तर आज मनिपूर की भव्य तस्वीय देख करके हर किसी को मिल जाता है आपकी आँखों में चमक आपकी खुशी ये साब साब बता रही है कि राज्ष सरकार के काम से आपको कितना संतोष है सरकार कितना अच्छा प्रगतिशिल काम कर रही है जिस प्रकार से इस विशाल मात्रा में आप दूर दराज इलाकों से यहां आए है हमें आशिरवाद देने आए है एक वरसे कार को संतोष प्रगण करने आए है और दूसरे साल के लिए जोश भरने के लिए आए है और इसके लिए मैं मनिपूर चाये हुए सभी मेरे प्यारे भाईयो भेनो आपका रदय से आभार व्यक्ता करता हूँ मैं मनिपूर के लोगों का यहां के प्रशासन और राजसरकार का पिछले एक वर्ष में किये गए कारियों के लिए उनकी उपलब्दियों के लिए रदय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ मुझे याद है पिछली साल फरवरी में जब मैं यहां आया था तो मैंने कहा था कि 15 साल में जो कॉंग्रेस सरकार नहीं कर पाई वो हमारी राजसरकार 15 महिने में करके दिखाएगी दिखाया क्या आपको संतोध है काम करने वाली सरकार है नतीजे नजर आ रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद अभी 15 महिने पुरे होने में तीन महिने बाकी है लेकिन मणी पुर्प में बडलाव साब देखा जा सकता है पहले की सरकार की नीतिया अंग्रिनेवों से समाज में जो नेगेटिविटी आ गई उसे बिरेंजी की सरकार ने बदल दिया लो अन ओर्डर हो करप्शन की बात हो ट्रांस्परंसी लाने का प्रयास हो इंफास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाने के लिए काम आगे बढ़ रहे हो हर मौर्चे पर मनिपुर सरकार तेज गती से काम कर रही है साथ यो मनिपुर के विकास के लिए आज मुझे करीब करीब साथ सो पचास करोड रुपिये साड़े साथ सो करोड की योजनाओं को सुरू करने या लोकारपन करने का सवभाग ये मिला है छोटे से राज में एक कारकम में साथ सो पचास करोड रुपिये के काम ये अपने आप में काम की गती कितनी है इसका जीता जाकता सबूत है ये योजनाओं सीधे सीधे यहां के नवजवानों के सपनों को उनकी प्रतिभा को उनके रोजगार महिलाओं के सथेक्टिकरम और शेत्र में करेक्टिविटी से जुड़ी हुई है मेरा विश्वास है ये योजनाओं राज के विकास को नई उचाईयों पर ले जाएगी भाईयों और बहनों स्पोर्ट्स आज सिर्फ मनोरंजन और फिट रहने का मसादन भर नहीं रह गया ये अपने आप में एक बहुत बड़ा उद्यम बहुत बड़ा उद्योग है आज ये फुल टाइम केरियर भी है हमारी सरकार का प्रयाथ नहाँ है कि देश के नवजवानों को स्पोर्ट की आधुनिक ट्रेनिंग के साथ हर सुविधाय दी जाए विशेशकर उत्तर पुर्व में लाखों नवजवानों के सामर्त और उनकी प्रतिभा को देखते हुए केंदर सरकार ने पांच सो करोड रुपय की लागत से नेशनल स्पोर्ट युनिवर्सिटी बनाने का फैसला किया था मुझे खुशी है कि इस साल जन्वरी से यहाँ दो कोर्ष शुरू भी हो चुके हैं आज जिस केंपस का सलान्यास मुझे करने का आउसर मिला उसका कारिय पूरा होने के बार यहाँ के नव जवानों के स्पोर्ट स्ट्रैलेंज को सामने लाने उसे ट्रेनिंग देने में ये व्यवस्ता से और मदद मिलने वाली है भाईयो और बहनों कल पर लेकर के चल रही है हाल में ही हमने खेलो इंडिया नाम से स्पोर्ट के डेवलप्मेंट के लिए एक नेशनल प्रोग्रेम शुरू किया है खेलो इंडिया कारिकम के तहर हर साथ देश के चुने हुए एक हजार प्रतिभावान एथलेटों पर पांक लाख राव रुपिये तक खर्च किया जाएगा मैं मनिपूर के नवजवानों का भी आवान करता हूँ कि इस योजना का जादा से जादा लाब यहां के नवजोना उठाएं आगे आएं हमारा फोकस स्कूली तरपर टैलेंट की पहचान कर उसे निखारने का भी है हाल में ही इस प्रोग्राम के तहट दिल्ली में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का आविजन हुआ था मुझे खुशी है इसमें भी मणी पूर ने अपना लोहा मनवाया और मेडल टैली में पांच में स्थान पर ये छोटा सा राज्य पुरे बेश में पहले पांच में आ जाए ये अपने आप में बहुत बड़े गर्व की पास मनिपूर ने देश के बड़े बड़े राज्यों को भी पीछे छेड़ते हुए तेरा गोल मेडल सहीर चोटिस मेडल जीते इसके लिए यहां के यूद को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ सिर्फ मनिपूरी नहीं बलकि नौर्थ इसके बाकी राज्यों के बच्चों ने भी सांदार प्रोजर्शन इन खेलों में दिखाया है साथियों आज यहां स्पोर्ट से जुड़े एक और बड़े प्रोजर्ट का लोकारपड किया गया मनिपूर का पहला मल्ती स्पोर्ट कॉम्प्लेट्स अब यहां के नवजवानों के हवाले कर दिया गया मल्ती स्पोर्ट कॉम्प्लेट्स बे यहां के नवजवान यहां न सिर्फ ट्रेनिंग कर पाएंगे बलकि अच्छे तुड़नामेंट भी आर्गेनाईज हो सकेंगे भाईयों और भेनों मनिपूर देश का वो राज्य है जिसने स्पोर्ट के माध्यम से विमेंट एंपावर्मेंट की बात को सच करके दिखाया यही की महरा खेलाडियों ने आलेंग पिस्ट में लेकर के कॉमन वेज खेलो तक हर जगा पे देश का नाम रोशन किया फुटपॉल हो रेस्ली हो बॉसिंग हो वेट लिप्टिंग हो आर्चरी हो कोई भी खेल ले लो इस राज्य ने मेरिकॉम मिराबाई चानो बॉंबाईला देवी लेशराम और सरिता देवी जैसे कई चेंपियन्स इस देश को दिये मेरे ओ मैं प्रॉब्स्ट्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्पॉ this state has always been a source of inspiration for the country. Today on this occasion, I salute the great revolutionary and daughter of the nation, Rani Gaudilio. I am also privileged to inaugurate today a park dedicated in her name. Friends, girls' education is the foundation for women empowerment. Only sometime back, the central government launched nationwide Beti Bachao, Beti Padao program. The program has elicited nationwide positive results. I am happy that the state government is working to reduce the problem faced by the gulf in hill and tribal areas for their education. The state government has undertaken construction of a new hostel for gulf in the tribal area. I am fortunate to inaugurate one such hostel today. Women in Manipur are proactively involved in areas ranging from farming to handicrafts. And all women markets was envisaged so that women do not face any hardship in selling their products. Manipur government led by Sri Berenji is getting such a market constructed in the entire state. I have just inaugurated one such market. I would request Sri Berenji to also popularize government e-marketplace in the state. This is a platform through which you can sell products to the government. Women in Manipur can get huge benefits from this initiative. Today, I also inaugurated 1,000 Angadmari centers in the state. This center will work as a medium for improving the health of thousands of mothers and their babies. They will also benefit from the recently launched National Nutrition Mission on Women's Day. The objective of the mission is to have a targeted approach on on providing nutritious food, cleanliness, and vaccination. Doctors, teachers, and nurses posted in remote and far-flung areas of hill district faced many hardships due to lack of proper accommodation at their respective places. To address this problem, I have laid the foundation stone for construction of accommodation for teachers, doctors, and nurses at 19 specified locations in hill and remote areas. I am sure this will go a long way in in motivating medical personnel to render dedicated service to the people of this area. Friends, our government's vision for the Northeast has been transformation by transportation. Our focus is on connectivity. Work is also in with progress for connecting remote areas of Manipur by helicopter service. Government is also working on various road projects. I have also laid the foundation of an important road project today. Manipur has a lot to offer on the tourism front, the forest and wildlife, blue hills, lost green valleys, picturesque tea gardens, and diverse culture. Highly educated English-speaking youth in the region made for a perfect case for developing Manipur as a model tourist destination. If tapped well, the sector can emerge as the biggest employer in the region. I also laid the foundation stone for ecotourism at project has also been laid. Friends, I have always maintained that India's growth story shall never be complete until the eastern part of our country progresses at par with the western part. The Northeast can be the new engine of India's growth. We are addressing the special needs of the Northeast region to enable growth parity with the rest of the country. Various ministries have been providing special dispensation for the Northeastern under their sector, the Northeastern under their ongoing schemes. All union ministries are mandated to spend 10% of their budget in the region and the full utilization of this entitlement is the and endeavor of the endeavor of my government. I have mandated my Cabinet colleagues to regularly visit the region and take stock of schemes for their effective implementation. Till date, more than 200 such visits have taken place by the union ministers. I have visited the Northeast more than 25 times in the last four years. The central government has given a huge thrust on improving the infrastructure in the region. In the last three years, on an average, 5,300 crore rupees have been spent annually for for development of rail network in the Northeastern region, which is two and a half times of our average spending in the previous five years. The Jiribam station in Manipur was connected by the Broadgauge rail network in 2016. I had flagged off the first passenger train to Jiribam in May 2016. Today, seven out of eight states of Northeastern India are connected by rail network. projects are going on to connect the remaining state capitals, including Imphal, in Northeast, to Broadgauge network. One of the highest bridges in the world, having pier height of 141 meters, is being built in Jiribam, Imphal. Jiribam, Imphal, New line projects. A tunnel of 11.5 kilometer length on the same route will be another milestone feature of this project. At the beginning of 2014, the state had only 1200 kilometers of total declared length of national highways. But in the last four years, we have declared another 460 kilometers length of road as national highways, which is an increase of 38%. In next three to four years, the central government is going to invest about 30,000 crore rupees, 30,000 crore rupees for development of national highways and other important roads in Manipur state. Apart from constructing national highways, we are also focusing on protecting rural habitations with main roads under Prime Minister Grahmin Sadakya Ojana. The central government has released more than 1,000 crore rupees in the last four years under this scheme to the state. We have connected 150 habitations during this period. All these efforts are reflection of our commitment for developing road connectivity in the state. The union government has approved a new central sector scheme of north spatial infrastructure development scheme. This will fill up gaps in creation of infrastructure in specified sector. Friends, I I urge all the directors general of police during their 2014 annual conference held in Govati to broad base police recruitment. Accordingly, in order to maintain cosmopolitan character of Delhi police, we have taken steps to increase the number of police personnel from the northeastern regions. I am happy to share that 430 candidates including 136 female candidates from northeastern states have joined Delhi police in 2016. Of these, 49 candidates are from Manipur state. Recently, government of India has sanctioned 10 India reserve battalions for northeastern states, which includes two battalions for Manipur. These two battalions will directly provide job opportunities to about 2,000 youth in the state. We have established an administration that is citizen-centric, and we have started the process of regular and structured interaction with the public. These interactions were unheard of in the history of Manipur. meyan gi, nunmeet, and hill leaders, they are apart in this direction. I am told 24 such interactions have happened in which more than 19,000 people have made the chief minister. I am told that state government is taking public grievance very seriously. A grievance cell has also been set up in the chief minister's office with a toll free number. The go-to-Heels initiative of the government is a welcome step. The chief minister with his entire cabinet has also travelled to all the Hill districts to take the government closer to people. once Manipur decides something no force can prevent it from happening in April in April 1944 in April 1944 it was in this land of Manipur that Netaji Subhachandra both I.N.A. gave the clarion call of for freedom it energized the nation and gave much needed strength to the freedom struggle today Manipur has decided to play an important role in the rise of a new India in the last one year Manipur has demonstrated what a politics of development and good governance truly is S.A.T.Y.O. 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 से पूरे पूरा सहीयोग मिलता रहेगा मैं देख रहा था यहां के नवजवाने जो है स्टेडियम को जिस प्रकार से तिरंगे रंग से रंग दिया है जिस प्रकार से देश की एकता का संदेश बड़िपुर के नवजवारों ने आज दिया है मैं सच मुझमें आप सबको बहुत बहुत बदाई देता हूँ एक बार फिर मैं आप सबका बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ मया मदो ठागत्चारी भी that the honorable prime minister will now depart from the venue thank you so much ladies and gentlemen we have now come to the closing moment of the launch of development project by fina narendra modigi honorable prime minister in the presence of honorable governor and honorable chief minister manipul kurumjeri हुझ जिए है पांख जरी बाधोरं, जहां हम एस से लेशन जरी, नेग है दे एकपाई उन्हा को, अमोक भाला, खुरूम जरी. क 거는 स्ट्सरेमा प्सोर्म में एक नूह को सब पागर पानी फॉपली पैन्मे scripture पगी पंसे हो जड़े जली स printer को प्रूपलीा खरिदी आटलीज मे artists कुलन कεί सो में जली लुबे कर दो झाल झाल